असलाम अलेकूं मैं आपके बीच जो मेसेज मैंने आपको दिया था वो ही मेसेज को रिपीट करने के आया हूँ जैसे कि मैं देख रहा हूँ आज भी बहुत सारे लोग रोडों पे हैं उन लोगों के लिए मैं एक इंफॉर्मेशन लेके आया हूँ कि मंडे से सेंटर गवर्मेंट और्डिनेस पास कर रही है जिसके तहर लोग डाउन के ज़रान जो भी घर से बाहर मिलेगा बगएर किसी रीजन के उसको इमेडिट अरेस्ट किया जाएगा उसको दो साल की सजा उसके लिए है और जब तक कोरोना वायरेस का खत्रा खतम नहीं होता है तब तर उसको जेलों ही रखा जाएगा साथी साथ मंडे के बाद पूरे हिंदुस्तान में आशा मेडिकल वरकर्स और जो दूसरे पैरा मेडिकल वालिंटर्स हैं वो आपके घरों में ये करोना वायरेस के सिम्टम्स चेक करने आएंगे और कोई भी उनसे वर बत्त वारेस का खत्रा खतम नहीं हो जाता तब तक इनको जेलों में रखा जाएगा तो आप लोग जो ऐसी हरकते करते हैं तो अब यह वक्त है आप लोग सुधर जाएए किसी भी हालत में बगएर किसी जरूरी काम के घरों से बाहर मत निकलिए अगर आप लोग इसी तरीके से घ परिष्टों की तरह आपके घरों में आपको बचाने के लिए आपके परिवार को आपके समाज को पुरे मुल्क को बचाने के लिए आ रहे हैं तो इनको आपने खुशामदीद करना है इनका वेलकम करना है अगर कोई भी इंसिजासी बगते में जी किसी ने की तो उसकी सकस सज़ा गवर्मेंट देगी आपको